हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं CTET 2022 का एग्ज़ाम पैटर्न जो है, दोनों मतलब प्रा, प्राइमरी लेवल और दूसरा जो है सेकेंडरी लेवल, जूनियर लेवल, दोनों को हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आएँगे और कितने मार्क्स के होंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं प्राथमिक लेवल। प्राथमिक लेवल में क्या है, आपके पाँच सब्जेक्ट्स हैं। पहला है बाल विकास, दूसरा गणित, थर्ड भाषा वन, फोर्थ भाषा टू, फिफ्थ पर्यावरण। ठीक है, बाल विकास हो गया आपका सीडीपी, ठीक है, चाइल्ड साइकोलॉजी। दूसरा आपका मैथ्स हो गया, मैथ्स, ये लैंग्वेज हो गया। लैंग्वेज आप अगर फर्स्ट मान लो हिंदी लेते हैं तो सेकंड आप इंग्लिश ले सकते हैं। इस तरीके से आप ट्वेंटी लैंग्वेजेस हैं, उसमें से दो लैंग्वेजेस आपको सिलेक्ट करनी है। एक लैंग्वेज आपकी फर्स्ट होगी और एक लैंग्वेज आपकी सेकंड होगी। और फिफ्थ है आपका पर्यावरण, ईवीएस, ठीक, ईवीएस। अब देखिए इन सभी से थर्टी थर्टी क्वेश्चन आएगा। बाल विकास से या सीडीपी से कह लो आपका थर्टी क्वेश्चन, और ये थर्टी मार्क्स का होगा। सेम उसी तरह मैथमेटिक्स से थर्टी क्वेश्चन आएगा, वो भी थर्टी मार्क्स का होगा। भाषा वन, लैंग्वेज वन से थर्टी क्वेश्चन आएगा, ये भी थर्टी मार्क्स का होगा। और भाषा टू से भी थर्टी क्वेश्चन आएगा, ये भी थर्टी मार्क्स का होगा। इसी तरीके से ईवीएस से भी थर्टी क्वेश्चन आएगा और ये भी थर्टी मार्क्स का होगा। Meaning there by total total आपके वन फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे और वन फिफ्टी मार्क्स के होंगे। ठीक है, वन फिफ्टी क्वेश्चन और वन फिफ्टी मार्क्स होगा। तो और इस और टोटल जो टाइम होगा, टोटल टाइम वन फिफ्टी मिनट का होगा, ढाई घंटे का होगा, ढाई घंटे का होगा, टू आवर्स और थर्टी मिनट्स। ठीक है, तो ये पेपर का बेसिक पैटर्न है जो कि आपका प्राथमिक लेवल का है। और सेकंड इसमें जहाँ जूनियर में, जूनियर का भी पैटर्न सेम ही है। इसमें सिर्फ देखिए डिफरेंस क्या है। सबसे पहले तो इसमें देखिए, इसमें सब्जेक्ट जो हैं सीडीपी है, सीडीपी सेम है।
सीडीपी, दूसरा लैंग्वेज 1, लैंग्वेज 2। चेंजेस कहाँ आया है, इसमें भी 30 मार्क्स का सीडीपी है, 30 क्वेश्चंस आएंगे 30 मार्क्स का। लैंग्वेज 1 में भी 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स का, इसी तरीके से लैंग्वेज 2 में भी 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स का। अब डिफरेंस क्या है, दो, दो पार्ट में यहाँ डिवाइड हो गया है। फोर्थ एक पार्ट है आपका विज्ञान और गणित, मैथ्स और साइंस, ठीक, और दूसरा ग्रुप है आपका सोशल साइंस, सामाजिक विज्ञान, ठीक। एक फर्स्ट ग्रुप ये है और दूसरा सेकंड ग्रुप। देखिए इसमें क्या है, फर्स्ट ग्रुप जैसे जो टीचर साइंस और मैथ्स के जो टीचर बनेंगे वो लोग विज्ञान और गणित वाला ग्रुप लेंगे, ठीक है। और जो लोग सोशल स्टडी या कह लो सामाजिक विज्ञान का जो टीचर बनेंगे वो लोग ये वाले विषय को लेंगे, सामाजिक अध्ययन, अ, ग्रुप लेंगे। और इसमें देखो चाहे विज्ञान और गणित ले रहे हो तो वो भी, अ, 60 क्वेश्चंस होंगे, 60 मार्क्स के होंगे, और या सामाजिक विज्ञान, अ, ले रहे हो, सोशल स्टडीज ले रहे हो, वो भी आपका 60 क्वेश्चंस आएगा और 60 मार्क्स के होंगे। इस तरीके से अगर टोटल जोड़ोगे तो इसमें भी आपका 150 क्वेश्चंस होंगे, 150 क्वेश्चंस और 150 मार्क्स के होंगे, और टोटल टाइम इसमें भी 2 आवर और 30 मिनट है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये पूरा पैटर्न है और सारे क्वेश्चन इसी पैटर्न में रहते हैं। और एक चीज़ और यहाँ ध्यान देने की बात है कि इसमें जो क्वेश्चन हो, होते हैं कुछ, जैसे अगर गणित की ही हम बात करें तो गणित में जैसे फिफ्टी थर्टी क्वेश्चंस आएंगे और 30 क्वेश्चन इसमें, अ, साइंस से होंगे, तो 30 क्वेश्चन जो होंगे वो आपका प्योर मैथमेटिक्स होंगे, और प्लस उस ओ, 15 क्वेश्चन प्योर मैथमेटिक्स के होंगे, और 15 क्वेश्चन उसी में से, अ, मैथ की जो पेडागोजी होती है उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखनी है। आगे हम लोग कवर भी करेंगे क्लासेस, रेगुलर क्लासेस जो हम लोग कवर करेंगे तो उसमें भी हम लोग इन सब चीज़ों को देखेंगे। तो ठीक है दोस्तों, आज बस इतना ही। Thank you.